सीबी गंच में शराबियोंने की पुलिस कर्मियों के साथ धक्का मुक्की चीता मोबाइल में तोड़ फोड़ कर धमकाया सीबी गंश थाना कॉंस्टेबल विपिन कुमार ने शुक्रवार रात शराबियों के चीता मुबाइल पर टक्कर मारने और धमकाने पर मुकदमा धर्श किया है कॉंस्टेबल विपिन कुमार ने बताया कि शुक्रवार रात वे होमगार्ट जगदीश के साथ चीता 31 पर गश्ट लगा रहे थे जब चीता शाहनी डॉक्टर की दुकान के पास पहुंची तो आशी शुकला रेंग गलत साइड में आकर हमें टक्कर मार दी वह शराब के नशे में था और लड़ खड़ा रहा था तबी उसकी मा आशा देवी, बहन दीक्षा और भाई आर्यन शुकला आ गए और गाली गलोच कर सरकारी कारे में बाधर डाले लगे विरोध करने पर चीता मोबाईल में तोड़ फोर शुरू कर दी, हम लोग बच कर थाने पहुंचे तो सभी एक मनोज नाम के युवक के साथ सीबी गंच थाने में पहुंच गए पहुंचते ही बाहर खड़ी एक होम गाट की मोटर साइकल में भी टक्कर मार दी थाने में वीडियो बना रहे पुलिस कर्मियों के मोबाईल फोन पर जपटा मारा और पुलिस के साथ धक्का मुक्की कर शोर मचाते हुए अपनी दो मोटर साइकल छोड़ कर चले गए